Ajay Devgn की Drishyam 2 का ट्रेलर रिलीज हो चुका है। वेल, जाहिर सी बात है फिल्म का सीक्वल आ गया है, लेकिन केस वही है। विजय सलगांवकर और उनकी फैमिली के खिलाफ जो केस है वो फिर से रीओपन होता है और इस बार केस में एक और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है। Tabu के अलावा Akshaye Khanna भी इस केस को इन्वेस्टिगेट करेंगे। एक बार फिर से Ajay Devgn और उनका परिवार स्मार्टनेस और अपना दिमाग लगाकर वापस इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स को कंफ्यूज करने की, उन्हें गुमराह करने की और भटकाने की कोशिश करेंगे। लेकिन Akshaye Khanna इस बार एक अलग ही इरादे से आए हैं। वो ये कहते हैं कि मुजरिम का दिमाग पढ़ लेता हूं, मैं उसे पूरी तरह पढ़ता हूं, फिर मैं उससे सवाल करता हूं। Tabu भी ये कहती नजर आती है कि मैंने गलती की, विजय सलगांवकर को चौथी पास समझकर मैंने अंडर एस्टिमेट कर लिया और उसने मुझे एक माँ समझकर अंडर एस्टिमेट कर दिया, लेकिन उसे नहीं पता मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ। यानी कि इस बार पुलिस के इरादे ज़्यादा मजबूत नजर आ रहे हैं। वहीं Ajay Devgn भी फुल फॉर्म में हैं। वो भी अपने परिवार को कहते हैं कि उन्हें इसी तरह संभल के रहना है। उनका मानना है कि ये केस तब तक चलता रहेगा जब तक ये जिंदा रहेंगे, इसीलिए इस केस के साथ जीना है और कैसे अपनी बात पर टिके रहना है वो अपने परिवार को समझाते नजर आते हैं। 18 नवंबर को ये फिल्म थिएटर्स में रिलीज होने जा रही है। दृश्यम को लेकर वैसे ही एक्साइटमेंट है और ट्रेलर देखकर एक बार फिर से गूजबम्स आ गए। वो पिछली दृश्यम फिल्म के सीन्स ताज़ा हो गए। दृश्यम फिल्म फाइनली आ रही है 7 सालों के गैप के बाद। जहां पिछली बार इस फिल्म को डायरेक्ट किया था निशिकांत कामत ने, वहीं अब वो इस दुनिया में नहीं रहे हैं। इस बार इस फिल्म को डायरेक्ट किया है अभिषेक पाठक ने। तो जल्द ही दृश्यम सिनेमाज में होगी ये फिल्म। एक साउथ की फिल्म का रीमेक है। साउथ वाली फिल्म में मोहनलाल ने काम किया था।